नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संजीत, स्वागत करता हूं knowledge gate यूट्यूब चैनल पे। फाइनली आ गए हैं IIT bombay के बारे में सारी डिटेल लेके। I know आप में से बहुत सारे लोगों को इंतजार था क्योंकि IIT bombay में खासा कंफ्यूजन है। मुझे और हमारी टीम को भी समय लगा एक एक कोर्स समझने में, तो क्या क्लैरिटी मिल पाई है उसके बारे में डिस्कशन करता हूं। कोई गलती हुई होगी तो हो सकता है हुई हो, आप कमेंट करके बताइएगा, उसको सुधारेंगे। चलिए तो सीधे चलते हैं IIT bombay के फर्स्ट कोर्स में, जो इनका फ्लैगशिप कोर्स है वो है MTech in teaching assistant. MTech with teaching assistant आप बोल सकते हैं। दो साल का कोर्स है, खासकर मारामारी है इस कोर्स के लिए। अ, मेरे ख्याल से देश में हर बच्चा जो रैंक वन लेके आ रहा है उसका फर्स्ट चॉइस यही कोर्स है, है ना। आई आईएससी बैंगलोर में मुझे लग रहा है सेकेंडरी ही जाता है, तो फर्स्ट चॉइस हर बच्चे की है ये कोर्स, टीचिंग असिस्टेंटशिप। इसका मतलब क्या है, देखिए एमटेक में जो आपको स्टाइफंड मिलता है ना, एमएचआरडी जो स्टाइफंड देता है twelve thousand four hundred per month, इसके लिए या इसके अंगेज में बोल लीजिए कुछ काम हमें करना पड़ता है। तो यहाँ पर जैसा क्लियर कट इन्होंने मेंशन किया है आ, कि दो साल का ये कोर्स होने वाला है और दो साल तक एट आवर्स पर वीक, यानी कि हर हफ्ते में आठ घंटे आपको लैब वर्क मिलेगा। तो होता ही है कि जैसा हमने भी किया है, तो होता ही है कि जो बीटेक के बच्चे होते हैं या जो अलग-अलग कोर्सेज चल रहे होते हैं उनकी जो जो लैब चलती है, S T M L lab, और वो जो बीटेक का सिलेबस है वो तो सेम ही है, तो S T M L lab थी, माइक्रो प्रोसेसर लैब थी, इस तरह की लैब दे दी जाती है और वो आपको कोऑर्डिनेशन करना होता है। मजा आता है उसमें। अगर खासकर फ्यूचर में आपको टीचिंग में जाना है तो उसको और अच्छे से एंजॉय भी कर पा रहे होते हैं। फिर उसमें अंदर मैनेजमेंट भी हो जाता है, किसी को बाहर जाना हो कह रहा है यार तू मेरी लैब ले लियो, ये सब चलता है। लेकिन it is fun क्योंकि आपको सोचिए, आपको IIT bombay के बीटेक कंप्यूटर साइंस के बच्चों से इंटरेक्ट करने का मौका मिलेगा। आप देखिए वो देश के ब्राइटेस्ट ब्रेन है, तो आपको दो तीन चार घंटे पढ़ के जाना पड़ेगा अगर उनकी एच टी एम एल की लैब भी लेनी है तो, वरना आप ही को शर्म आएगी क्या पूछूं इनसे, ये चीज। तो ये कहानी हो गई। I think इसके बारे में हमने सब कुछ बता दिया। बाकी जो बेसिक बात लिखी है कि ऑब्वियसली आप उस समय कोई और जॉब नहीं कर सकते या कहीं और से कोई और असिस्टेंटशिप आप नहीं ले रहे हो। तो ये है course number one. Exactly intake कितना I think वो मेंशन नहीं है, मान लेते हैं फिफ्टी टू सिक्सटी के करीब होगा, इससे ज्यादा तो नहीं होगा। Then second जो कोर्स आता है, इनके क्या क्या कट ऑफ्स है वो आगे अभी डिटेल में डिस्कस करेंगे। सेकंड जो कोर्स है वो है MTech with teaching assistant through project, जिसको शॉर्ट में बोल रहे हैं टैप। ये भी दो साल का कोर्स है, ये भी बहुत अच्छा कोर्स है, बट इसमें एक चेंज क्या है कि जो आठ घंटे पर वीक आपको काम करना है, काम आठ ही घंटे करना है, स्टाइपेंड बारह चार सौ मिलेगा, बाकी सब चीज सेम है, Placement भी सेम है, बट आपको लैब वर्क ना करके आपको किसी प्रोजेक्ट में काम करना पड़ेगा। तो डिपार्टमेंट में बहुत सारे स्पॉन्सर प्रोजेक्ट चलते हैं, बहुत सारे प्रोफेसर्स अपने अपने प्रोजेक्ट चला रहे होते हैं, उस पर काम करने का मौका मिलेगा। हालांकि ज्यादातर बच्चे प्रेफर करते हैं अगर उन्हें टीचिंग असिस्टेंटशिप मिले हो। क्यों? Because यहाँ पे देखो आपके पास एक लिबर्टी है, लैब ली खत्म हो गई, लैब एक घंटे की एक ही घंटे की है, किसी से सुनना नहीं, किसी को कुछ सुनाना नहीं। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, क्या प्रोजेक्ट चल रहा है, उसमें आठ घंटे का क्या इन्वॉल्वमेंट का क्या मतलब होगा, कौन से प्रोफेसर है, क्या काम करना पड़ेगा। हो सकता है आपका जेल ना हो उस प्रोजेक्ट के साथ, प्रोफेसर के साथ, तो you know बच्चों की प्रायोरिटी है, बट सेकंड प्रायोरिटी है, फर्स्ट प्रायोरिटी टीचिंग असिस्टेंट। ये जो दोनों कोर्स हमारे, ये हुए दो साल के कोर्स है ना। इस शॉर्ट में बोल रहे हैं टीए, शॉर्ट में बोल रहे हैं टैप, क्योंकि इसमें लिखा थ्रू प्रोजेक्ट। अब आ जाते हैं अगले कोर्सेज में। ये भी एमटेक ही, अभी एमएस की बात नहीं कर रहा, ये भी एमटेक है। इसका जो ड्यूरेशन है वो थ्री इयर्स है, क्योंकि यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं सर, यहाँ पर हम कर रहे हैं रिसर्च असिस्टेंटशिप। तो बाकी सब कुछ एकदम सेम है। यहाँ पे जो रिसर्च है उस पर ज्यादा कंसंट्रेशन हो रहा होगा। आप ड्यूरेशन, यहाँ पे एक फायदा आपको, खैर फायदा क्या, हजार रुपए में तो आजकल क्या, बट यहाँ पे आपको स्टाइफन मिल रहा होगा थर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड। मुझे लगता है IIT Bombay ने थोड़ा लालच देने के लिए कि बच्चे तीन साल वाले कोर्स में आए। और मैंने देखा है कि you know IIT Bombay से एमटेक करना अपने आप में बहुत मुश्किल होता है, तो बच्चों को अगर दो साल वाला नहीं मिलता तो तीन साल वाले में भी चले जाते हैं, नॉट एन इशू. बाकी आई थिंक सब चीज एकदम सेम होगी, वही आठ घंटे वाला प्रिंसिपल यहाँ भी चलेगा, नहीं यहाँ पे वो नहीं चलेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको बीस घंटे काम करना है। तो बीस घंटे एक हफ्ते में अगर छह का छह घंटे पांच घंटे का भी एवरेज लगाऊं तो दिन में तीन साढ़े तीन घंटे मिनिमम आपको डेली काम करना है। तो ये है ना आलतू फालतू काम नहीं है, अच्छा अच्छे प्रोजेक्ट में रिसर्च में आपको काम करना पड़ेगा। तो ये थोड़ा सा मुश्किल कोर्स होने वाला है। लेकिन अभी थोड़े दिन पहले मेरे मेरे एक बच्चे से बात हुई थी, वो यही कोर्स कर रही है, she was very interested कि मेरे को मजा आ रहा है। तो थोड़ी सब्जेक्टिव बात हो सकती है। नेक्स्ट अगेन थ्रू प्रोजेक्ट, तो अगेन ये वही वाला ये एक तरीके से मान लीजिए हो गया डिफरेंस जो पहले दो में था। तो यहाँ पर आप किसी स्पेसिफिक प्रोजेक्ट पे काम करेंगे, यहाँ पे आप इंडिपेंडेंट रिसर्च कर रहे होंगे। खासकर वो बच्चे जो बाद में पीएचडी वगैरह के लिए जाना चाहते हैं उनके लिए बड़ा इंटरेस्टिंग हो सकता है। यहाँ पे कोई प्रोजेक्ट चल रहा होगा, प्रोफेसर्स होंगे, आपको गाइड करेंगे क्या करना है कैसे करना है। अगेन here also ये थर्टी सिक्स मंथ का कोर्स होगा और यहाँ पर भी आपको ट्वेंटी आवर्स पर वीक, यानी कि दिन में कम से कम तीन से साढ़े तीन घंटे उस प्रोजेक्ट पे काम करना पड़ेगा। तो चार कोर्स हमारे हो गए, दो कोर्स पहले वाले हुए दो साल की एमटेक, अगले दो कोर्स हुए तीन साल की एमटेक, जहां पे दोनों में दो दो ऑप्शन है, या तो आप आ, अपना रिसर्च करो या वहां पे लैब वाला काम था, इधर प्रोजेक्ट वाला काम हो गया। आगे बढ़ता हूँ, अब आ जाते हैं हम दूसरा, ये भी एमटेक का ही ऑप्शन है हमारे पास। ये क्या चीज है हमारे पास, कंप्यूटर साइंस, ये क्वालिफिकेशन की बात कर रहे हैं। तो ये जो चारों कोर्स हमने पढ़े, यहाँ पे समझिएगा बीटेक, बीई और और इक्विवेलेंट, ये सीएस कुछ और लिखा है इसे भूल जाइए, और इन एनी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन। तो यहाँ पर उन बच्चों को जो डाउट जो खासकर इलेक्ट्रॉनिक्स से होते हैं, इलेक्ट्रिकल से होते हैं, कुछ लोग मैकेनिकल से भी लिखते हैं, तो हर कोई एलिजिबल है। तब देखिए जो इंडिया का टॉप इंस्टीट्यूट है उनका जो टॉप कोर्स है वहां पे ऐसा नहीं है कि सिर्फ सीएसआईटी वाले एलिजिबल है, कोई भी ब्रांच वाले बच्चे एलिजिबल हो सकते हैं। ऑब्वियसली GATE आपने लिखा हो सीएससी से, वो तो ऑब्वियस बात है। देन बहुत सारे बच्चे पूछते हैं एमएससी वाले, एमसीए वाले हम कहाँ एलिजिबल है क्या नहीं है। सर आप IIT Bombay में अगर एलिजिबल है तो फिर आपको ये टेंशन नहीं होनी चाहिए कि हम प्रिपेयर करें कि ना करें, क्योंकि इंडिया का टॉप इंस्टीट्यूट आपको एडमिशन देने के लिए तैयार है।
तो बीटेक या फिर एमएससी या फिर एमसीए, है ना, और equivalence in any science discipline. अब ये भी मजे की बात है, ऐसा नहीं कि एमएससी कंप्यूटर साइंस हो, कोई भी हो सकता है, तो this is also good. Then आ जाता है हम अगले कोर्स में, which is MTech plus PhD. तो बहुत सारे लोग होते हैं जो थोड़ा सा रिसर्च ओरिएंटेड होते हैं, पहले से डिसाइड होता है, या टीचिंग में जिनका इंटरेस्ट होता है वो इस वाले कोर्स के लिए जाते हैं। अब यहाँ पर पैसे तो पूरा पेज है, आप वीडियो पॉज करके अच्छे से पढ़ सकते हैं। मोटी मोटी बात मैं बता देता हूँ। स्टार्टिंग क्या जो डेढ़ साल है, पहले एटीन मंथ तीन सेमेस्टर, ये बिल्कुल एमटेक की तरह चलते हैं। उसके बाद जो आपका you know progress होगा, जो आपका रिसर्च वर्क होगा, अगर वो माइलस्टोन्स आप सब सक्सेसफुली अकम्प्लिश करते हैं तो वो जो आपका डिग्री है वो पीएचडी में कन्वर्ट हो जाता है और आपको एडमिशन मिल जाता है। और यहाँ पे मुझे एक जो बात समझ आ रही है कि थोड़ा स्पीड से काम आपका हो जाएगा, because अगर पहले आप एमटेक करोगे फिर पीएचडी करोगे तो सात से आठ साल लगेंगे। यहाँ पे पांच साल में एमटेक प्लस पीएचडी, हालांकि पीएचडी का कोई टाइम होता नहीं है, बट इन केस ये मान के चल रहे हैं लगभग पांच साल के अंदर ये काम कंप्लीट करने की उम्मीद है। एक और बात, अगर आपकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही, हो सकता है कुछ बच्चे जान के भी ऐसा करें कि हमें करनी नहीं है, मजा नहीं आ रहा, बट कुछ एक्सेप्शनल केसेस में ये समझ आ रहा है इनकी भाषा पढ़ के भी ना कि इनको मजा नहीं आएगा ये करने में, बट अगर आप कुछ खास अच्छा नहीं कर पा रहे हैं तो आपको एमटेक की डिग्री देके भी एग्जिट कर सकते हैं, यानी कि एमटेक आप कहलाएंगे लेकिन पीएचडी वाला जो कोर्स था उसमें आप कंटिन्यू नहीं करेंगे। तो एक कोर्स हमारा पास हो गया ये वाला, एंड then जो हमारा अब ये छठा कोर्स है, है ना, पांच हम डिस्कस कर चुके हैं। Then we have MS by research. तो जी हाँ, एमएस भी यहाँ पर है। इसके अंदर हालांकि मैं जब देख रहा हूँ एलिजिबिलिटी, तो इसके अंदर पहली बार मार्क्स भी बोला गया है, है ना। क्या बीटेक में भी सीएस बोला गया है? MS by research will be identical to MTech, I think this this नहीं, वो नहीं बोला गया है ना। तो वो सारी चीजें सेम है, एनी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन हो सकता है, एमसी एमएससी सब है, लेकिन यहाँ पे क्लियर कट मेंशन है कि 60% आपका ग्रेजुएशन या जो भी क्वालिफाइंग डिग्री है वो एमएससी हो सकता है, एमसी हो सकता है, होना चाहिए। कई बार बच्चे बात पूछते हैं, खासकर टेंथ ट्वेल्थ के केस में। अभी तक मैं जहां भी देखा कहीं टेंथ ट्वेल्थ का कोई जिक्र नहीं है। तो ट्वेल्थ क्लास में 55% है, 52% है, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब ग्रेजुएशन वाली डिग्री है उसमें आपको अपना जो मार्क्स है वो मेंटेन करके रखना है। यहाँ पे एक आइडिया उनके लिए भी है सर, अगर आप आईआईटी से बीटेक कर रहे हैं या कर, कर रहे हैं, करने वाले हैं, कर चुके हैं, तो आपको GATE स्कोर कार्ड मैंडेटरी नहीं है, लेकिन उसके लिए आपका सीजीपीए कम से कम 8 होना चाहिए, यानी कि 80% होना चाहिए। यहाँ पे अगेन एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए रिलैक्सेशन है, तो जो क्वालिफाइंग मार्क्स है वो 55 हो जाते हैं। देन ये तो आई थिंक हमने सेम बात ही रिपीट किया। नो, एक और कोर्स है MS in data science and AI. तो एआई आजकल बूम पे है। अच्छी बात क्या है कि एआई के अंदर अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो बीटेक तो किसी ब्रांच में हो ही हो, अगर आपने किसी ब्रांच से GATE भी लिखा तो भी ले सकते हैं। मुझे लगता नहीं कोई ब्रांच बची होगी इसमें, है ना। तो mechanical, chemical, whatever it is. अब सोचो, अ, मतलब हालांकि वो बहुत मुश्किल है चेंज करना। केमिकल में जहां तक मेरी जानकारी है 5 से 7 हजार बच्चे ही GATE लिखते हैं।
तो केमिकल ब्रांच में बहुत अच्छा स्कोर लाना रिलेटिवली आसान है। तो कोई केमिकल मतलब ऐसा भी हो सकता है कंप्यूटर साइंस से बीटेक करे, लेकिन उसे पता है कंपटीशन कितना है, तो वो एक दो साल केमिकल पढ़े, केमिकल से GATE लिखे, GATE की रैंक फोड़ के फिर जाके एआई में एडमिशन ले। It could be your idea you know, but every branch is eligible और यहाँ पर आप ले सकते हैं। एआई आजकल बूम पे, और दो साल बाद हम मानते हैं कि यहाँ का भी बहुत अच्छा रिजल्ट होगा। एक और बात, एमएस की जो ड्यूरेशन है वो फिक्स नहीं होती, लेकिन आप मान के चलिए दो से तीन साल, तीन साल तक एवरेज जा सकता है, क्योंकि रिसर्च में ऑब्वियसली थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगेगा। देन ये कुछ कोर्स आप जल्दी से देख सकते हैं जहां आपको लगे आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जो अलग-अलग डिपार्टमेंट है वो जो कोर्सेज ऑफर कर रहे हैं जहां पे सीएस वाले एलिजिबल है उनको भी लिस्ट में रखा गया है। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में ये है, कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में आप एमटेक कर सकते हैं, कंट्रोल एंड कंप्यूटिंग ये भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है। अगेन इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स, खैर मुझे पता नहीं कोई क्यों जाना चाहेगा, बट कोई जाना चाहे तो। Then integrated circuits and systems, यहाँ पे आप जा सकते हैं। चाहिए मत सोचना ये इंपॉर्टेंट नहीं है तो इसका कट ऑफ नीचे जाएगा, क्योंकि जो कोर ब्रांच वाले होंगे वो इनमें आते होंगे, वो इसमें आएंगे obviously. Then electronic system, integrated circuit, solid state device, ये सब अलग अलग कुछ कोर्सेज है जहां पे एलिजिबिलिटी है। अब बात आई एडमिशन की, एडमिशन होगा कैसे? तो अभी जो हम अंदाजा लगा रहे थे भाई बहुत मुश्किल है, पहले आपको कट ऑफ ही दिखाता हूँ, ये हमने लिखा है। तो ये चलो यहाँ से शुरू करते हैं। IIT Bombay में एडमिशन एक तो होगा डायरेक्ट एडमिशन, जो कि हम अंदाजा लगा रहे हैं एआईआर अगर आपकी 50-60 के करीब है या उससे कम है तो IIT Bombay डायरेक्ट एडमिशन लेता है। 50-60 रैंक मेरे ख्याल से आप मान के चलिए कितना बनेगा, 50-60 रैंक अगर आपके 77 के अराउंड मार्क्स हैं या उससे ऊपर है, GATE स्कोर अराउंड 850 और मोर है ना, तो आपका इतना होगा कि आपकी 50-60 रैंक होगी, तो आपको डायरेक्ट एडमिशन मिलेगा, कोई रिटन टेस्ट नहीं, कोई इंटरव्यू नहीं, यानी कि मान लीजिए टॉप 50 को। उसके बाद जो बच्चे हैं यहाँ पे देखिए कट ऑफ जो मेंशन है इस बार वो है 750, तो हम अंदाजा लगा रहे थे 750 GATE स्कोर यानी कि 250 आपका लगभग लगभग होगा रैंक और 68 आपके मार्क्स है। ये जो टीए जो टॉप कैटेगरी बता रहा हूँ ना, दो साल का एमटेक टीचिंग असिस्टेंट, ये कट ऑफ है। तो इनका कहना है अगर इससे ज्यादा नंबर हो तो ही अप्लाई करो, वरना अप्लाई भी मत करो। अभी आधे से ज्यादा सीट्स तो इनकी डायरेक्ट ही भर जाती होंगी, तो गिन के पांच सात दस सीट बचेंगी, उसमें 50 से 250 तक बुला रहे हैं तो मेरे ख्याल से ठीक कर रहे हैं, है ना। तो it is damn damn tough, ये बात तो है कि आपको 120 150 से ऊपर आपकी रैंक और IIT Bombay में आपको एमटेक कोर्स ऑफर हो जाए, इस बात के चांसेस बहुत कम है। हालांकि कुछ बच्चे बीच में पीएसयू में भी निकलेंगे, बट ये वाली कहानी है। तो अब होगा क्या, एडमिशन लिंक स्टार्ट हो चुके हैं, एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल तक एप्लीकेशन होगी। उसके बाद ही एक तरह का इंटरेक्शन आपसे करेंगे सात बजे से आठ बजे तक ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को। उसके बाद एक I think basic mock test है, प्रैक्टिस टेस्ट है जो सभी को लिखना है, और ये होगा nine to five on thirtieth April. उसके बाद फिर कहानी है देखिए सेपरेट सेपरेट। जो बच्चे पीएचडी या फिर एमटेक के लिए जाना चाहते हैं उनका नॉन डायरेक्ट, डायरेक्ट वालों को तो डायरेक्ट एडमिशन हो गया, उनके टेस्ट की डेट यहाँ पर मेंशन है छह और सात मई को सुबह नौ से बारह, नौ से बारह टेस्ट होगा। टेस्ट की कुछ डिटेल है हमारे पास? टेस्ट के भी एग्जैक्टली कोई डिटेल नहीं है कि किस, बट तीन घंटे के ले रहे हैं तो it may be a subjective. Online होगा कि ऑफलाइन होगा? जाना ही पड़ेगा। ये ऑनलाइन टेस्ट है तो टेस्ट ऑनलाइन होगा तो ऑनलाइन के अपने घर से बैठ के दे सकते हैं।
सर हाँ, इनका एक कोई आपको
चलो जो भी अपडेट्स होगी वो हम बताएंगे, जो भी इसकी कहानी होगी, बट ये एक टेस्ट होगा। देन उसके बाद इंटरव्यूज है, panel will be conducting the exact slots, और ये जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट होंगे तो छह सात तारीख में ये होगा, शाम तक रिजल्ट आ जाएगा, देन आपके इंटरव्यू स्टार्ट होंगे और सात आठ नौ तारीख तक ये सब कुछ कंप्लीट कर देंगे। उसके बाद की कहानी कोप वाली वीडियो याद है, तो उसके बाद जो जो फाइनल इनका रिजल्ट होगा ये अपनी ऑफरिंग दे देंगे, वो ऑफरिंग आपको कोप के पोर्टल पे और इनके पोर्टल पे दोनों पे नजर आने लगेगी। आप एक्सेप्ट करेंगे तो जो जो ऑप्शन था फ्रीज एंड कंटिन्यू एंड वो वाली पूरी कहानी, तीन ऑप्शन वो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो ये कहानी हो गई। बाकी तो अगेन बेसिक क्वालिफिकेशन है वो मैं आपको बता ही चुका हूँ। Sixty percent for general category and fifty five percent for other categories and S C S T. Costing क्या है तो for women and S C S T and P W one hundred fifty rupees है and for all other candidates three hundred. क्या हर एप्लीकेशन सेपरेट देनी है?
सर जैसे एमटेक की अलग देनी है, एमएस की अलग।
एमटेक में फिर वो सब में कंसिडर करेंगे। तो एमटेक की एप्लीकेशन अलग है, एमएस की अलग है, या मेरे ख्याल से एमटेक प्लस पीएचडी की भी हो सकता है अलग हो। ओके, तो ये एक बार क्रॉस चेक करिएगा, लेकिन इंडिविजुअली वो तो खैर आप फॉर्म फिल करेंगे तो समझ आ जाएगा आपको। कोई वो नहीं करना, पेमेंट ऑनलाइन है और एप्लीकेशन सबमिशन भी ऑनलाइन है। अभी तो छोड़ दो यार, आज से दस साल पहले हमारे टाइम पर डाकखाना परेशान था। <laughs> ये सबके ड्राफ्ट बनवाने पड़ते थे, बैंक वाले परेशान, सोचो बीस बीस ड्राफ्ट बन रहे हैं जी, तो सारे ड्राफ्ट बनाओ फिर वो करे, पूरी कहानी करो, चलता था गेम। ड्राफ्ट खो गया, चिट्ठी नहीं पहुंची, ड्राफ्ट में स्पेलिंग मिस्टेक है। खैर तो ये एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, इसको आप चेकआउट करिए। ये मैंने थोड़ा सा आपको बता दिया। एक और हम देख रहे थे इवन फॉर एमएस ना, आप ये मत सोचिएगा एमएस में जाना आसान है, even for MS last year का कट ऑफ ही था 750, तो IIT bombay ने बोल दिया था हो सकता है भी कुछ समय के बाद यहाँ भी कट ऑफ आ जाए, बट 750 यानी कि मार्क्स इस बार के हिसाब से बोल रहा हूँ 65 and you know rank around 380।
उससे ज्यादा अगर आपका है तो आपको एमएस में भी ट्राई नहीं करना। तो मैं इन जनरल बोल देता हूँ, अगर आपकी 400 या उससे अबव रैंक है तो वी डाउट शायद आपको IIT bombay में कोई भी कोर्स ऑफर नहीं होगा, है ना। तो और, और अगर अप्लाई भी कर रहे हैं तो ऐसा तो नहीं 380 वाले को ही हो जाएगा।
सर ये एमएस कंप्यूटर साइंस के लिए है।
MS computer science, yes yes, ठीक है। तो I think basic basic detail हमने बता दी है, और जो भी बाकी चीजें होंगी वो आने वाले टाइम पे हम बैक टू बैक हर कॉलेज के लिए वीडियो बना रहे, अपडेट करते रहेंगे। आ, अगर आपका रैंक अच्छा आया है या कोई मेंटरशिप आपको चाहिए, डिस्क्रिप्शन में आपको google form का लिंक मिलेगा, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। जो डेटा हमने कलेक्ट किया वो आप एक्सेस करना चाहते हैं, केजी ऐप का लिंक आपको मिलेगा, वहां पे साइन इन करिए, उसके अंदर एक कोर्स आपको मिलेगा, डायरेक्ट लिंक है, डायरेक्ट कोर्स का ही लिंक है, साइन इन करना पड़ेगा आपको। तो उससे क्या होगा, साइन अप करेंगे बेसिकली पहली बार, उसमें जो पीपीटीज वगैरह है वो सब है, आप चेक कर सकते हैं, हर कॉलेज के क्या क्या कट ऑफ है वो सब कंपाइल करके रखा है, और बाकी आने वाले वीडियोस पे जो है हम डिस्कशन करते रहेंगे। चलिए ठीक है, तो भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।